हेलो प्यारे बच्चों, मैं प्रवीण कुमार आप सब लोगों का eSaral के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो बच्चों, हमारा आज का चैप्टर है स्ट्रक्चर ऑफ द एटम। तो बच्चों, आपने पढ़ा था पिछले चैप्टर में कि डाल्टन ने एक थियरी दी थी जिसमें बोला था कि एटम एक इंडिविजिबल पार्टिकल है। फिर ये स्ट्रक्चर ऑफ द एटम यानी कि एटम के जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स है इनके बारे में कैसे डिस्कवरी हुई उस पर हम धीरे-धीरे चर्चा करते हैं। तो बच्चों, जो इंडिविजिबिलिटी थी एटम की उसके बारे में थोड़ा सा शक तब हुआ जब हमने इलेक्ट्रिसिटी के बारे में जाना। हमने जाना कि कुछ चार्जेस हैं जो फ्लो करते हैं, मूव करते हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है। कुछ स्टैटिक चार्जेस के भी केसेस हमारे पास आए, जैसे कि हमने, अ, ड्राई, ड्राई जो हेयर होते हैं वहां पर कॉम्बिंग करी, यानी उसको कॉम्ब किया, उसके बाद देखा कि उसके ऊपर स्टैटिक चार्ज आ चुका है और वो स्टैटिक चार्ज दूसरे पार्टिकल्स को अट्रैक्ट कर रहा है। तो ये चार्ज आया कहां से? क्योंकि एटम तो न्यूट्रल था और इनडिविजिबल भी था, यानी कि वो एटम ही था, उसके अंदर कुछ भी नहीं था। तो फिर ये चार्ज आया कहां से? यहां से हमें जो डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी थी उस पर शक होने लगा और उस शक की बुनियाद पर हमने कुछ आगे काम करना शुरू किया। और ये सारी बातें आगे आते आते यहां पर आप देखेंगे कि सबसे पहले जो गोल्डस्टीन थे उन्होंने 1886 में एक रे को डिस्कवर किया जिसका नाम उन्होंने कैनाल रे रखा और उन्होंने पाया कि ये जो कैनाल रे थी ये पॉजिटिवली चार्ज रेज थी। और इस एक्सपेरिमेंट के बाद ये प्रूव हो गया कि एटम जो है उसके अंदर कोई ना कोई चार्ज प्रेजेंट है या कोई ना कोई ऐसी चीज है जो उस पर चार्ज लेकर आती है। उसके बाद यहां पर हम बात करेंगे थॉमसन साहब। तो थॉमसन साहब ने 1900 में यह बता दिया कि जिस प्रकार से कैनाल रेज थी वैसे कैथोड रेज भी होती है और वो नेगेटिवली चार्ज होती है, यानी पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों ही किसके अंदर होते हैं, एटम के अंदर होते हैं। यहां से यह कंफर्म हो चुका था। यहां पर उन्होंने कुछ इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में भी बात करी, किस पर चार्ज क्या होता है। जो कैथोड रेज है उसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूएंट होता है वो होता है इलेक्ट्रॉन, उसका नाम बाद में इलेक्ट्रॉन रख दिया गया। और उस इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb रखा। और हम देखेंगे उसका मास बहुत ही कम था, इसलिए वो बहुत ही फास्ट मूव कर रहा था। यानी के, कैनाल रेज की कंपैरिजन में जो कैथोड रेज थी वो बहुत फास्टली मूव कर रही थी। तो ये बातें आई। अब यहां से ये तो हो गया कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज करके कुछ तो चीजें हैं जो एटम के अंदर है। और इसी बेसिस पर थॉमसन साहब ने पहला जो एटॉमिक मॉडल है वो दिया। डाल्टन के बाद पहला एटॉमिक मॉडल इन्होंने दिया और इन्होंने बोला कि एटम जो होता है वो इस प्रकार से होता है कि उसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों होते हैं, लेकिन जो पॉजिटिव चार्जेस होते हैं वो, जैसे हमारे यहां पर वाटरमेलन की बात करें हम, वैसे प्लम पुडिंग मॉडल भी इसको बोलते हैं। तो हमारे यहां पर वाटरमेलन से कंपे-, अ, वाटरमेलन से इसको कंपेयर करें तो जो वाटरमेलन का रेड पार्ट है, जो सॉलिड स्फेरिकल रेड पार्ट है, वो तो कहलाएगा पॉजिटिव पार्ट, और उस पर जो बीज होते हैं, उसके सीड्स होते हैं, वो सीड्स है नेगेटिवली चार्ज्ड। और ये एटम इन सारे जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस का ऐसा कॉम्बिनेशन है जिससे ये न्यूट्रल स्टेट में रहता है, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज इक्वल है।
लेकिन ये जो थॉमसन का मॉडल था ये उतना सफल नहीं हो पाया क्योंकि ये बहुत सारी चीजों को एक्सप्लेन करने में कामयाब नहीं हुआ। धीरे-धीरे आगे रिसर्च हुई और उस रिसर्च पर इसकी कई सारी जो चीजें थी वो लिमिट हो गई और उन पर हमने बोला कि ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम आगे के लिए यूज नहीं कर सकते, आगे के लिए इनको एक्सेप्ट नहीं कर सकते बिकॉज ये हमारी थियरीज को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है। तो कुछ लिमिटेशंस रही, ये फेल हो गया एक्सप्लेन करने में, stability of the atom, atom की स्टेबिलिटी को फेल कर, अ, एक्सप्लेन करने में फेल हो गया। ये जो थियरी है इसने पोजीशन के बारे में भी कुछ विशेष बात नहीं बताई कि न्यूक्लियस कहां होता है, पॉजिटिव चार्ज कहां होता है। इसने बोला कि थ्रू आउट द स्फीयर होता है, लेकिन बाद में कुछ रिसर्चेज हुई जिनसे पता चला कि वो तो न्यूक्लियस में होता है पॉजिटिव चार्ज। तो ये ऐसी कई सारी इसकी कमियां रही। इसके बाद थॉमसन के बाद रदरफोर्ड जो थे उन्होंने कुछ बातें करी और उन्होंने न्यूक्लियस की डिस्कवरी करी। तो रदरफोर्ड ने कैसे करी, उन्होंने एक अल्फा जो पार्टिकल है उसकी स्कैटरिंग कराई। 1911 की बात है, और इन्होंने क्या किया, रदरफोर्ड ने एक अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया जिसमें गोल्ड की फॉइल ली, वो फॉइल बहुत ही पतली फॉइल थी, उस पर अल्फा पार्टिकल्स, अल्फा पार्टिकल मतलब होते हैं हीलियम के पॉजिटिवली चार्ज आयंस, हीलियम के पॉजिटिवली चार्ज आयन, और उस हीलियम के पॉजिटिवली चार्ज आयन को उन्होंने इस प्रकार से गोल्ड फॉइल पर क्या किया, स्कैटर किया। और जैसे इस पर इस बॉम्बार्डिंग करी तो ज्यादा से ज्यादा जो हीलियम के जो, अ, आयन थे जिसको हम अल्फा पार्टिकल बोलते हैं वो सीधे के सीधे निकल गए और उनमें से कुछ ही पार्टिकल जो है वो रिबाउंड हुए। तो जैसे आप यहां पर देखेंगे कि हीलियम के जो पार्टिकल हैं वो ऐसे कैसे निकल जा रहे हैं, कुछ रिबाउंड हो रहे हैं। तो उसने कुछ ऑब्जर्वेशंस बताई, उन ऑब्जर्वेशन में ये पाया कि most of the rays just went through the gold foil making scintillations यानी bright spots on the zinc sulphide जो स्क्रीन लगी हुई है। साइंटिलेशंस मतलब उस पर ब्राइट स्पॉट उन्होंने बनाया जिससे पता चला कि वो आर पार हो चुके हैं किससे, गोल्ड फॉइल से, ठीक है। और जो यहां पर हम बात करेंगे कि जो हिट हो रहा था वापस आ रहा था, यानी जो रिबाउंड हो रहा था वो हर 12,000 अल्फा पार्टिकल्स में से एक पार्टिकल था, यानी एक पार्टिकल ऐसा था 12,000 पार्टिकल्स में से जो वापस रिबाउंड हुआ, यानी बाकी के सारे पार्टिकल्स कैसे हो गए, वहां से आर पार हो गए। ये बताया किसने, यहां पर हमारे रदरफोर्ड ने। तो इन्होंने कंक्लूड किया कि जो एटम होता है उसकी जो मोस्ट ऑफ स्पेसेस होती है वो खाली होती है, ब्लैंक होती है, और उसके सेंटर में एक पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस होता है। क्योंकि किसी मास की तो ये हिम्मत नहीं है कि एक थिन फॉइल पर जब अल्फा पार्टिकल बॉम्बार्ड करेंगे तो अल्फा पार्टिकल उसके सेंटर में टकराएगा और वापस आ जाएगा, क्योंकि मैटर इतनी पावर नहीं रखता है, वो उसको तोड़कर भी निकल सकता था, लेकिन वहां पर पॉजिटिवली चार्ज था और स्ट्रॉन्ग जो रिपल्शन लगा उस पॉजिटिव चार्ज की वजह से, उसकी वजह से हमारा अल्फा पार्टिकल वापस रिबाउंड होकर आया है। तो यानी कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो सेंटर में है एटम के, ये यहां से पता चला। और यहीं से कॉन्सेप्ट आया न्यूक्लियस का। तो न्यूक्लियस का कॉन्सेप्ट किसने दिया, यहां पर हम देखेंगे रदरफोर्ड ने दिया, ठीक है। और न्यूक्लियस जो है वो कैसा था, पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस था। और मोस्ट ऑफ द मास जो होता था, मोस्ट ऑफ द मास जो एटम का है वो कहां पर कंसंट्रेट कर रहा है, न्यूक्लियस पर, ये भी इन्होंने बोला। तो रदरफोर्ड के जो ऑब्जर्वेशंस थे उनके बेसिस पर इन्होंने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया। इन्होंने बोला कि सेंटर में रहते हैं पॉजिटिव चार्ज और उसके अराउंड सर्कुलर ऑर्बिट्स में जो है नेगेटिव चार्ज रिवॉल्व करते हैं। तो यहां पर बोला गया कि the nucleus is at the centre of an atom where most of the charge and mass are concentrated और एटॉमिक स्ट्रक्चर इज स्फेरिकल। उसने बोला कि एटम स्फेरिकल है, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो रिवॉल्व करते हैं around the nucleus in a circular orbit similar to the way in which the planet revolve या ऑर्बिट अराउंड द सन। जैसे सन के आसपास प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं वैसे ही यहां पर हम देखेंगे कि कौन रिवॉल्व करता है, इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं न्यूक्लियस के आसपास। अब इसकी कुछ लिमिटेशंस हुई, बाकी के साइंटिस्टों ने इस पर क्वेश्चन किया कि अगर वो रिवॉल्व करते हैं तो वो एनर्जी भी स्पेंड करते होंगे, और जब एनर्जी स्पेंड होता है तो वो एक ही ऑर्बिट में कैसे रह सकते हैं। जैसे जैसे उनकी एनर्जी कम होती जाएगी वो टुवर्ड्स द न्यूक्लियस मूव करते जाएंगे, और एक दिन ऐसा आएगा जब उनकी एनर्जी खत्म हो जाएगी तो वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में घुस जाएंगे, और जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में घुस जाएंगे तो मैटर की स्टेबिलिटी खत्म। तो तुम्हारा जो मॉडल है भैया ये स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है मैटर की। तो इनके एक स्टूडेंट हुआ करते हैं, उन स्टूडेंट ने थोड़ा सा और रिसर्च को एक्सप्लोर किया और उन्होंने एक और मॉडल दिया, उस मॉडल से सारी चीजें इन्होंने क्लियर कर दी और उनका नाम था बोहर। तो बोहर का एटॉमिक मॉडल आया। बोहर के एटॉमिक मॉडल से यह पॉस्टुलेट हुआ कि जो, जो रदरफोर्ड बोल रहे हैं वो बात बिल्कुल सत्य है कि वो सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं, लेकिन वो जो ऑर्बिट्स होती है वो स्टेशनरी ऑर्बिट होती है, वो कॉन्टिन्यूअस ऑर्बिट नहीं होती और डिस्क्रीट और स्टेशनरी ऑर्बिट होती है, और हर ऑर्बिट का अपना एक एनर्जी लेवल होता है, और वो जो इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है ना तो वो एनर्जी को लूज करता है ना ही गेन करता है, वो स्टेबल एनर्जी के साथ रिवॉल्व कर रहा होता है। अब अगर इलेक्ट्रॉन को एक ऑर्बिट से दूसरी ऑर्बिट में जाना है, यानी हायर ऑर्बिट में जाएगा तो उसको हायर लेवल ऑफ एनर्जी चाहिए तो वो एनर्जी अब्सॉर्ब करेगा, लेकिन जब वो हायर ऑर्बिट से लोअर ऑर्बिट में आएगा तो उसको कम एनर्जी का होना है, इसलिए वो एनर्जी को इमिट करेगा। लेकिन अगर वो अपनी ही ऑर्बिट में, जिस ऑर्बिट में वो है, उस स्टेशनरी और डिस्क्रीट ऑर्बिट में वो रिवॉल्व कर रहा होता है तो वहां पर किसी प्रकार का एनर्जी का कोई लेन देन नहीं होता है, सेम एनर्जी पर वो रिवॉल्व करता है। ये बोला किसने? बोहर ने। बोहर ने कुछ और बातें भी बताई। बोहर ने बताया कि किस प्रकार से किसी एटम के जो ऑर्बिट्स होते हैं उनमें इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं, ये सारी चीजें उसने बताई। उन्होंने बताया कि द स्टेशनरी ऑर्बिट जो होती है वो क्वांटाइज्ड होती है, उनमें कोई एनर्जी लॉस नहीं होता है। उन्होंने फिर बाद में यह भी बताया कि किस प्रकार से हम एक इलेक्ट्रॉन को डिफाइन करेंगे कि प्रोटॉन रहेगा सेंटर में, उसके कितने ऑर्बिट्स होंगे और उन ऑर्बिट्स में कितने कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का तरीका भी बोहर ने बताया, वो आगे हम इसमें ध्यान से पढ़ेंगे। अब न्यूट्रॉन की अगर हम बात करें तो न्यूट्रॉन जो है उसकी खोज करी चैडविक ने, जेम्स चैडविक ने। तो आप देखेंगे जेम्स चैडविक ने बॉम्बार्डमेंट करी बेरिलियम एटम्स की, किसके साथ? अल्फा पार्टिकल्स के साथ, और उस-, उनको पता चला कि यहां से एक नई टाइप का पार्टिकल जो है वो इजेक्ट हुआ है और उसका नाम है न्यूट्रॉन, क्योंकि वो न्यूट्रल था, उसके पास कोई चार्ज नहीं था, लेकिन मास उसका किसके बराबर था? लगभग प्रोटॉन के बराबर था, मास उसका प्रोटॉन के बराबर था। तो यानी न्यूट्रल एलिमेंट और प्रोटॉन के बराबर का मास, ऐसा जो एक स-, यहां पर पार्टिकल ढूंढा उसको बोला न्यूट्रॉन। ठीक है, तो each of these particle carried no charge but had a mass equal to that of the proton. ये सारी बात हमने कर दी। और ये भी कहां रहते हैं? न्यूक्लियस में रहते हैं, यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों मिलकर न्यूक्लियस में रहते हैं और दोनों मिलकर ही क्या बताते हैं कि किसी एटम का मास क्या है, यानी उसके मास को डिसाइड करते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे आ जाएं तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए कुछ सर्टेन ऑफ रूल्स यहां पर बताए गए थे। उन्होंने बोला कि हर एक जो ऑर्बिट है वो डिस्क्रीट ऑर्बिट है, उसका क्वांटम नंबर है, उसका एक रोल नंबर है, जिसे के एल एम एन अगर मैं ऑर्बिट्स की बात करूं तो के का 1, एल का 2, एम का 3 और एन का 4 है। इस प्रकार से रोल नंबर है, क्वांटम नंबर है, और उस क्वांटम नंबर के हिसाब से ही उनकी मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को यहां पर, अ, जो ऑब्टेन करने की या मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को रखने की कैपेसिटी होती है, और उस कैपेसिटी का फॉर्मूला है टू एन स्क्वायर। यानी एन यहां पर क्वांटम नंबर है, यानी पहली शेल का देखूंगा तो टू इंटू वन का स्क्वायर, तो 1 का स्क्वायर 1 इंटू टू टू, यानी कि पहली ऑर्बिट में कैपेसिटी होगी 2। इस प्रकार से पूरा का पूरा यहां पर सिस्टम बता दिया गया। आप देख सकते हो 1 2 3 इनके क्वांटम नंबर है और इनके इलेक्ट्रॉन फिल करने की कैपेसिटी कितनी हो जाएगी इस क्वांटम नंबर के हिसाब से, टू एन स्क्वायर के हिसाब से। तो अगर मैं के के लिए देखूं, एल के लिए, एम के लिए और एन के लिए, तो के का क्वांटम नंबर है 1, इसका 2, इसका 3, इसका 4। लेकिन अगर कैपेसिटी की बात करूं तो it is two N square, तो इसका हो जाएगा 2, इसकी हो जाएगी 8, इसकी हो जाएगी 18 और इसकी हो जाएगी 32। देख सकते हैं आप इस प्रकार से। तो इतने इलेक्ट्रॉन्स ये ऑर्बिट्स भर सकती है। और यहां पर एक और बात बोली गई कि जो ऑर्बिट्स हैं, आउटर मोस्ट ऑर्बिट जिसको हम बोलेंगे, जिसको बोलेंगे अपन वैलेंस ऑर्बिट या फिर वैलेंस शेल, तो जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट होगी उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ 8 इलेक्ट्रॉन्स ही होने चाहिए। It can not be more than 8 electron, ठीक है ना। जबकि यहां पर तो कितना है कैपेसिटी में 18 भी है और 32 भी है, तो हमने सिर्फ क्या बोला, यहां तक 8 होगा तो इसमें भी 8 होगा, फिर उसके बाद आगे वाले शेल में आ जाएगा, ये बोला गया, ठीक है। कैपेसिटी ऐसे डिसाइड हुई और फिर ये बताया गया। अब यहां पर अगर हम बात करें तो यहां से एक और चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जो एटॉमिक नंबर होता है किसी भी एटम का, जैसे हम उसको रोल, उसका रोल नंबर बोल दे पीरियोडिक टेबल में, जैसे मैं सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है 11, तो वो 11 एटॉमिक नंबर का मतलब होता है कि उसके अंदर कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन है, क्या है उसके अंदर कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन है, ये बताता है कौन, एटॉमिक नंबर। और मास नंबर बताता है कि उसके अंदर कितने प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन है। उसका मास नंबर कौन बताता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, total number of proton and electron यहां पर लिखा है, लेकिन इट इज न्यूट्रॉन।
मास नंबर कौन होगा? प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन उसमें कंट्रीब्यूट नहीं करता है। और वैलेंसी का मतलब होता है combining capacity of any element. एक एलिमेंट की क्या कंबाइनिंग कैपेसिटी है वो वैलेंसी बताती है। और वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब है कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो किसके अंदर है, आउटर मोस्ट शेल के अंदर। आउटर मोस्ट शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स है। तो मेटल्स के लिए तो ये होता है जितने नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे उतना वैलेंसी, और नॉन मेटल्स के लिए वैलेंसी होती है एट माइनस एन। एन क्या है यहाँ पर? नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन। जैसे मैं कुछ एग्जांपल्स यहाँ पर आप लोगों को दे देता हूं। जैसे मैं सोडियम की बात करूं तो सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या है? 11। 11 का मतलब होता है इसके पास न्यूट्रली 11 प्रोटॉन और 11 इलेक्ट्रॉन है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहेगा? पहले 2, क्योंकि पहले शेल की कैपेसिटी 2 है, दूसरे शेल की कैपेसिटी 8 है, बाकी बचे कितने? 2 और 8 10 हो गए, एक इलेक्ट्रॉन और बच रहा है, तो ये तीसरे शेल की। हम देखेंगे कि ये शेल सबसे बाहर वाला है, तो आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन इस पे, तो यहां पर मैं अगर बोलूं तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन की संख्या है यहां पर 1, और वैलेंसी क्या हो जाएगी, क्योंकि ये मेटल है, क्योंकि ये मेटल है तो इसकी वैलेंसी भी हो जाएगी 1। लेकिन अगर यही चीज मैं किसमें देखूं, ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन का क्या होता है एटॉमिक नंबर 8, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर है 8, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,6 हो जाएगा, क्योंकि पहले में 2 भरे जाते हैं, दूसरे वाले में 8 भरे जा सकते हैं मैक्सिमम, लेकिन हमारे पास 6 ही है, क्योंकि 8 प्रोटॉन और 8 ही इलेक्ट्रॉन इसके पास होंगे न्यूट्रल। अब इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, यानी कि इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो तो हो जाएंगे ऑक्सीजन के पास कितने, 6, लेकिन इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, क्योंकि ये नॉन मेटल है तो वैलेंसी हो जाएगी इसकी 8 माइनस सिक्स दैट इज 2, तो इसकी वैलेंसी हो जाएगी 2। तो इस प्रकार से हम यहां पर वैलेंसी की बात भी कर सकते हैं। मास नंबर का मतलब क्या होगा, मास नंबर बोले तो यहां पर अगर आप देखोगे तो, तो मास नंबर को हम ए से डिफाइन करते हैं, और जेड होता है हमारा एटॉमिक नंबर, तो जितने प्रोटॉन उतने एटॉमिक नंबर और ये नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, तो ये हो जाएगा आपका मास नंबर। तो यहां से आप मास नंबर पर भी बात कर सकते हैं। अब हम आइसोटॉप्स की बात करें तो आइसोटॉप्स का मतलब होता है एक ही एलिमेंट के डिफरेंट एटम। आइसोटॉप्स का मतलब एक ही एलिमेंट के डिफरेंट एटम, यानी कि same atomic number but different mass number. अब जब एटॉमिक नंबर सेम है तो प्रोटॉन भी सेम होंगे और इलेक्ट्रॉन भी सेम होंगे, बदलेगा क्या, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। ठीक है, तो यहां पर हम देखेंगे कि isotopes are atoms of the same element, एक ही एलिमेंट के एटम्स है जो क्या करते हैं, सेम एटॉमिक नंबर रखते हैं बट डिफरेंट मास नंबर रखते हैं। जैसे इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे हाइड्रोजन के आइसोटोप है, हाइड्रोजन का आइसोटोप एक होता है प्रोटियम, जिसको वन एच वन कहते हैं हम, जिसको सिंपल हाइड्रोजन के नाम से भी जाना जाता है। एक है ड्यूटीरियम, जिसको वन एच टू कहते हैं। एक होता है ट्रीटियम, जिसको वन एच थ्री कहते हैं। अब यहां पर डिफरेंस किसका है, एटॉमिक नंबर तीनों का वन वन है, लेकिन यहां पर मास नंबर देखोगे उसका प्रोटियम का 1 है, ड्यूटीरियम का 2 है और ट्रिटियम का 3 है। तो मास नंबर यहाँ पर चेंज हो रहा है। और इन आइसोटोप्स के कई सारे एप्लीकेशंस भी होते हैं, वो भी देख लेते हैं। जैसे यूरेनियम का ये जो आइसोटोप है 235 वाला, ये जो एनर्जी होती है न्यूक्लियर एनर्जी, उसके लिए बहुत ही ज्यादा काम में लिया जाता है। न्यूक्लियर रिएक्टर्स जो होते हैं जिनसे एनर्जी प्रोड्यूस होती है, वहां पर uranium 235 as a fuel use किया जाता है। ठीक है, जैसे आयोडीन का 131 वाला जो आइसोटॉप है उसका यूज किया जाता है गोइट्रे को ट्रीटमेंट करने में। गोइट्रे मतलब किसी के गले में बहुत सारा सूजन आ जाता है और उसको एक गोइट्रे करके बीमारी बोलते हैं जो आयोडीन की कमी से होती है। उसकी थेरेपी के लिए क्या होता है, 131 आयोडीन का जो आइसोटॉप है उसका यूज किया जाता है। कार्बन 14 को कार्बन डेटिंग में इस्तेमाल करते हैं, जिससे फोजिल सैंपल्स की एज पता करी जा सकती है कि कितने पुराने हैं कितने पुरा-, पुराने नहीं हैं। ऐसे कई सारी चीजें हैं जिनका इस्तेमाल, कई सारे आइसोटॉप्स हैं जिनका इस्तेमाल होता है। ऐसे ही एक और चीज होती है जिसको बोलते हैं हम आइसोबार। आइसोबार का मतलब जहां पर एटॉमिक नंबर डिफरेंट हो बट मास नंबर सेम हो। इसका मतलब क्या है कि डिफरेंट एलिमेंट्स के एटम है बट उनका मास सेम है। डिफरेंट एलिमेंट्स के एटम है बट मास सेम है। तो atoms of different element with the different atomic number which have the same mass number, और इनको बोलेंगे अपन आइसोबार। जैसे हम देखेंगे कैल्शियम जो होता है इसका एटॉमिक नंबर 20 है, इसका मास नंबर 40 है। और अगेन यहां पर आप देखोगे ऑर्गन, इसका एटॉमिक नंबर 18 है, यानी डिफरेंट एलिमेंट है पर इसका मास नंबर 40 है। तो दोनों का 40 40 मास नंबर, ये क्या हो जाएंगे आइसोबार। ठीक है, तो आइसोबार में क्या होता है, मास नंबर सेम होता है, एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है। तो this is all about the chapter. आप इनको रिवाइज कीजिए, एग्जाम में मचा दीजिए, फोड़ दिए। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.